तो व्यूवर्स उजबेकिस्तान के समरकंद में जो की एक सांस्कृतिक धर्मिक शहर है वहाँ पर S.E.O. की 2022 की जो है मीटिंग चल लही है और इस मीटिंग में प्राइमिस्टर निर्मोदी ने संबोधित किया है और साथ ही साथ 1-to-1 मीटिंग की है जिसमें उन्होंने रू स्ट्रोक मना जा सकता है क्योंकि जिस परकार से तुर्की के जो राष्ट्रपति हैं वो निरंतर भारत में कश्मीर के विशय पर पाकिस्तान के पक्ष में बोलते रहें और पाकिस्तान का तुर्की एक महत्पून एलाई है दोनों के बीच में बहुती close defense जो है relation है collaboration है cooperation है इस प्रिष्ट भूमी में प्रधान मंत्री ने अपने master उक्स्टोग चलते विए Turkish Prime Minister President के साथ जिस तरीके से भेट की है इसके एक दूर गामी महत हो सकता है और भारत और तुर्की के जो संबंदों में एक ग्रावट आई ये निरंतर जिस तरीके से रज़त तयव अर्दोगौन ने जो है लगातार कश्मीर के ऊपर पाकिस्तान का साथ दिया है और ये एक महत्मनों कदम है जैसा की जानकारी मैंने बताया कि समरपन में जो शंगाई सायोग संगटन चलना है यहां भेट की है और विभिन चेत्रों में सायोग की गहरा करने के लिए चर्चा की गई है यह बहुत ही इंपोर्टन एक होगी जो इस तरीके से युक्रेइन वार में और अधरबायरजान और आर्मेनिया के युद में तुर्की के ड्रोन्स ने जो है भूमी का निभाई है और दुनिया भर में उसके टीवी टू ड्रोन की मांगी जा रही है अभी हाली में वहां के टीवी टू ड्रोन की बनाने वाली जो कंपनी है उसने कहा था कि भारत उनके मार्केट टार्गेट एरिये में नहीं है तो अगर इस प्रिष्ट भूमी में देखें तो तुर्की के राष्टपती से प्रधानमंतरी का मिलना और गहरे तरीके से सहयोग पर चर्शा करना एक महत्पूर्ण दूरगामी प्रभाव वाला नड़ा हो सकता है क्यूंकि तुर्की पकिस्तान का एक करेवी राष्ट रहा और बार-बार सैयोध राष्ट महास्थबा में तुर्की ने कश्मीर के मुद्दय का उले किया है प्रधार मंतरी नरीद मोदी जी ने इसे ट्वीट के माध्यम से इस पूरीय मुलाकात को साजा किया है देश के साथ और विश्यू के साथ अगर हम देखें तो तुर्की भारत ने अतीत में तुर्की की सारी जो टिपणिया कश्मीर से संबंदित रही हैं उसे भारत ने हमेशा असयुकार किया है और तुर्की को अने देशों की संप्रोबता का सम्मान करने की नसियत देता रहा है लेकिन ये एक नड़ाय जो है S.E.O. की मीटिंग में जिस तरीके से पधान मंत्री जी ने लिया है ये एक बहुत स्टर स्ट्रोक मना जा सकता है दोनों देशों ने S.E.O. शिकर से मिलन में जो हो एताहासिक समरकंद के शहर में हो रहा है उस्बेकिस्तान का शहर है उस्बेकिस्तान की राजधानी आप याद रखें ताशकंद है समरकंद नहीं है दोनों निताओं ने विबिन छित्रों में दिपच्छी सहयोग को गहरा करने पर चर्चा की है और विदेश मंत्राले के जो प्रवक्ता अरिजनम बाग्ची जी है उनों ने इस चर्चा को दोनों निताओं के भी जो हुई है बहुती उप्योगी हों महत्पूर माना है इसी तरह के से अगर दोनों छित देश सहयोग के लिए आगे आते हैं तो निश्चित रूप से इसका लाब दोनों देशों को मिलेगा और भारत भी तुरकी की जो सेने छित्रे में जिस तरह के तुरकी ने अपनी उन्नती की है भारत के मेकिन इंडिया के साथ सहयोग करके वो भी लाब उठा सकता है और भारत को भी इसका लाब मिल सकता है चेत्री विकास और वेश्वीक जो विकास पर भी दोनों ने चर्चा की है जो कि महत्पूर कदब माना जा सकता है अगर यह हमारा वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो आप उसको लाइक और शियर जरू करें और मेरे चैनल पर इंटरनेशनल रिलेशन से रिलेटेड बुल्कुल एक जिटोल वीडियो इन्नोवेटीव वे में जो है अप्लोड किया जा रहा है आप इसको देख सकते हैं थैंक यू सो मच